हेलो दोस्तों, जय हिंद। मैं पुनीत डोगरा फिर से KAUN BANEGA COMMANDO एपिसोड में आपको लेकर आ गया हूं Doubtnut के साथ। तो यहां पर हम आप लोगों के साथ आज फिर से जुड़े हैं और नए कंटेस्टेंट हमारे आए हैं जिन्होंने पहले दो एग्जाम को क्रैक करके यहां तक पहुंचे हैं। तो एक बारी हम आपको उनसे मिलवा देते हैं, इंट्रोड्यूस करवा देते हैं। तो फटाफट से एक बारी हम मिलते हैं अपने KAUN BANEGA COMMANDO के नए एपिसोड में और नए बच्चे के साथ, जिनका नाम है भास्कर, जो कि कहां से बिलोंग करते हैं। एक बारी भास्कर जी बताइए, आप कहां से बिलोंग करते हैं?
Sir, I from UP, Bareilly.
आप यूपी बरेली से बिलोंग करते हैं, ओके। और कौन से स्कूल में अभी पढ़ रहे हैं आप? इलेवेंथ में है, ट्वेल्थ में है या ट्वेल्थ पास आउट है? बताइए क्या कर रहे हैं अभी?
I am 12th to Mother Public School.
Okay
Uh, I want to qualify defense NDA.
Okay, आ, ये डिफेंस NDA क्वालिफाई करना चाहते हैं। अभी आप ट्वेल्थ क्लास में हो या फिर इलेवेंथ में हो या ट्वेल्थ पास आउट हो?
I am in 12th.
अच्छा, आप ट्वेल्थ में हैं। तो वैसे देखिए, आज जैसा कि आप जानते हैं NDA में अपने पास तीन फोर्सेज हैं, navy, airforce and army. तो आप किस में जाना चाहते हैं?
Air Force.
Airforce में। तो भास्कर जी NDA क्रैक करके एयरफोर्स में जाना चाहते हैं। तो भास्कर जी, मैं उम्मीद करूंगा कि आप बहुत अच्छे से एग्जाम को क्रैक करें NDA का, जो अभी होने भी वाला है। आपको पता होगा सितंबर को एग्जाम था, टीचर्स डे से शिफ्ट करके नवंबर चिल्ड्रंस डे पे कर दिया है। तो I think आप उसके लिए रेडी है, तैयारी करते रहिए। और कैसे आपको KAUN BANEGA COMMANDO के बारे में पता चला, एक बारी बताइए जरा सभी को।
Sir, मैं अपनी सर डाउट्स क्लियर करता था सर, आई थिंक क्रोम पे सर। तो क्रोम पे पढ़ते पढ़ते सर मैं Doubtnut से इंट्रोड्यूस हुआ एंड Doubtnut के lectures and video I like too much. Then I know the KBC contest, then I participate.
Okay, तो भास्कर जी ने जैसे कि बताया कि Doubtnut के बारे में कि डाउट्स अपने सॉल्व करते थे, या Doubtnut पे 10 करोड़ डाउट्स आप लोगों को आराम से, 10 करोड़ से भी ज़्यादा डाउट्स के सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं। तो जो भी बच्चे को किसी भी चीज़ में डाउट आता है तो वैसे Doubtnut आप लोगों के साथ है और लेक्चर्स भी हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं यहाँ पे, जो डिफेंस आर्मी मतलब डिफेंस से भी है, नेवी से भी, एयरफोर्स से भी, आईआईटी वगैरह सारी तैयारी यहाँ पे कराई जा रही है। ठीक है, तो जो भी बच्चा अगर एनरोल करना चाहता है तो अपने आप को Doubtnut के एप्लीकेशन पर आके एनरोल कर सकता है। तो चलिए भास्कर जी, पहले हम आपको अपने कुछ गेम्स के रूल्स समझा देते हैं और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। हमारे पास आपके लिए यहाँ पर 10 क्वेश्चन होंगे जो कि रिलेटेड टू डिफेंस होंगे।
हर क्वेश्चन के लिए आपको एक मिनट दिया जाएगा, यानी 60 सेकंड, और आपके पास दो लाइफलाइन होगी, एक होगी 50-50 और दूसरी होगी डबल टिक। देखिए 50-50 में आपके पास ऐसा होगा कि आप बताएंगे कि सर मेरे को 50-50 यूज करना है, तो हम दो गलत ऑप्शन हटा देंगे और एक सही और एक गलत आपके पास बचेगा, उसमें से आपको चुनाव करना होगा। उसके बाद जब हम डबल टिक की बात करेंगे तो डबल टिक में आप दो आंसर को टिक कर सकते हैं अपनी मर्जी से, जो आपको लगते हैं कि हाँ भाई कौन से वाला करेक्ट है अकॉर्डिंग टू you. लेकिन जब भी आप लाइफलाइन यूज करेंगे तो आपके लिए घड़ी रुक जाएगी, मतलब उस केस में आपके लिए टाइम जितना आपको चाहिए उतना आप ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी बात यह है कि किसी भी क्वेश्चन, एक क्वेश्चन में आप दोनों लाइफलाइन एक साथ यूज नहीं कर सकते, मतलब किसी भी पर्टिकुलर एक क्वेश्चन में दो लाइफलाइन नहीं लगेंगी। अगर कोई क्वेश्चन गलत हो जाता है तो हम आगे बढ़ जाएंगे और फाइनल रिजल्ट आपको बाद में बताएंगे जब हमारा रिजल्ट अनाउंस होगा। तो भास्कर जी रूल्स क्लियर है, कोई क्वेश्चन है तो बताइए आपको।
Clear sir.
बिल्कुल, बहुत बढ़िया। तो चलिए शुरू करते हैं आपके साथ केबीसी कमांडो का एपिसोड, और इसी के साथ आपके सामने पहला क्वेश्चन प्रस्तुत किया जाता है, ये रहा क्वेश्चन है, which force is the special force unit of Indian air force? इनमें से कौन सी एयरफोर्स की स्पेशल यूनिट मानी जाती है? गरुड़ कमांडो, पैरा कमांडो, घातक फोर्स या एसपीजी? बताइए, सोच के अच्छे से आंसर कीजिएगा। क्वेश्चन में कहा गया है कौन सी भारतीय वायुसेना इंडियन एयरफोर्स की स्पेशल फोर्स कही जाती है इन चारों में से। टाइम is running, answer कीजिए जल्दी से जल्दी और कोशिश रखिए कि सही हो। Garud commando, para commando, Ghatak forces and SPG. Time बहुत।
Sir para commando option B.
Para commando, are you sure?
Yes sir.
Computer ji option B पे ताला लगाया जाए। देखिए भास्कर जी, क्या सोच के आपने वैसे आंसर किया था पैरा कमांडो? आप इनके बारे में जानते हैं, गरुड़ फोर्सेस, पैरा कमांडो, घातक फोर्स या एसपीजी के बारे में?
Sir Garud commando air force से रिलेटेड है सर ये।
क्वेश्चन भी यही था शायद, आपका आंसर गलत हो गया। तो यहां से मैं आपको पहले बता देता हूं, जैसे कि गरुड़ कमांडो जो है वो इंडियन एयरफोर्स के लिए हमारे स्पेशल फोर्सेस में कहे जाते हैं। जो पैरा कमांडोज होते हैं वो बेसिकली पैरा ट्रूपर्स होते हैं। उसके बाद जो आपके एसपीजी है, जो ऑप्शन डी आपका एसपीजी था, वो एक्चुअली अलग सिक्योरिटी है, ठीक है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे बाद में। तो चलिए पहले आपके पास ये हम आपको मैंने पहला क्वेश्चन दिखाया, कुछ मिस्टेक रही शायद, आपने आंसर भी बोला कि सर, अ, फर्स्ट होना चाहिए था, लेकिन मैंने गलती से सेकंड कर दिया। एक मिनट बहुत टाइम होता है, तो सोच के अच्छे से आंसर कीजिए। इतना पैनिक नहीं होना है, आराम से आंसर करना है। दस क्वेश्चंस अपने पास हैं, एक गलत हो गया नो प्रॉब्लम, अभी नौ बचे हैं। सेकंड क्वेश्चन आपके पास प्रस्तुत किया जाता है, ये रहा question number second. Full form of SPG. SPG की फुल फॉर्म क्या है? Special providing guard, special protection guard, special police guard या फिर स्पेशल पैरा गार्ड। एसपीजी की फुल फॉर्म देख के सोच के अच्छे से आंसर कीजिएगा, इस बार आते हुए आंसर को गलत नहीं करना है। आप लगभग 20 सेकंड अपने छोड़ चुके हैं, ज्यादा ही हो गए हैं 20 से।
Sir option D.
Option D special para guard, are you sure?
Yes sir.
Confirm है?
Yes sir.
Computer जी एक बारी ऑप्शन डी पे ताला लगा दिया जाए। Sorry, it's a wrong answer. Actually SPG की फुल फॉर्म होती है स्पेशल प्रोटेक्शन गार्ड। ये स्पेशल प्रोटेक्शन गार्ड जो होते हैं ये हमारे यूज होते हैं प्राइम मिनिस्टर सिक्योरिटी में। प्राइम मिनिस्टर जो हमारे जैसे नरेंद्र मोदी हैं इस टाइम पर, तो नरेंद्र मोदी जी के लिए जो भी अभी फोर्सेस होती हैं, जैसे जेड प्लस सिक्योरिटी भी मिलती है, एसपीजी भी उन्हें मिलती है। तो एसपीजी का मेन काम होता है जो special providing sorry special protection guard होते हैं, इनका बेसिकली काम ये होता है, वो जो ब्लैक सूट में नहीं होते, ठीक है, आपने देखा होगा गाड़ी के चारों तरफ उनके, वही है ये एसपीजी। चलिए कोई बात नहीं, अभी आठ क्वेश्चन आपके पास हैं, अगले क्वेश्चन पे आपके पास आते हैं। ध्यान से आंसर कीजिए, जल्दी ना मचाइए, सोचिए, समझिए, पढ़िए, then answer कीजिए, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत किया जाता है, ये रहा। देखिए, which picture belongs to SPG, इनमें से कौन सी पिक्चर एसपीजी से बिलोंग करती है? ऑप्शन ए आपके सामने है, ऑप्शन बी आपके सामने है, ऑप्शन सी आपके सामने है and option D none of these. बताइए। ऑप्शन ए जिसमें हमारे पर बने हुए हैं, ऑप्शन बी जिसपे आपको लिखा हुआ दिख रहा है सर्विस बिफोर सेल्फ, और ऑप्शन डी में आपको सत्यमेव जयते का साइन और विशुद्ध शौर्यम समर्पणम और सुरक्षणम।
Sir option
Option
B.
are you sure?
Yes sir.
Please option B पर ताला लगाया जाए computer ji. Sorry, it's a wrong answer. Option B जो है वो NDA का टैग मार्क है, NDA का लोगो है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर था। ऑप्शन ए जो है वो गरुड़ कमांडोज के लिए यूज होता है और ऑप्शन सी जो था वो एसपीजी गार्ड का। बच्चे आप NDA देना चाहते हैं, NDA के फॉर्म में भी ये साइन होता है, आपके पास दो लाइफलाइन है, आराम से आंसर करो, जल्दी नहीं, टेक your time. दो ऑप्शन आपके पास लाइफलाइन भी है, उनका भी इस्तेमाल करिए, ठीक है, कोई बात नहीं, अभी है अपने पास काफी टाइम। अगले क्वेश्चन पे आपके तरफ बढ़ते हुए ये रहा, Who is the father of Indian air force? भारतीय वायुसेना के जनक कौन है? ध्यान से, Pratap Chandra Lal option A, option B Subroto Mukherjee और option C Arjan Singh and option D none of this. Who is father of Indian air force? Who is father of Indian air force?
Sir Subroto Mukherjee, option B.
Are you sure? Option B Subroto Mukherjee.
Yes sir.
Computer ji option B पे ताला लगाया जाए, बिल्कुल करेक्ट आंसर है ये सुब्रतो मुखर्जी। तो खाता खुल गया है आपका, टेंशन मत लो, आराम से आंसर करो। अभी अपने पास और भी क्वेश्चंस है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। अच्छी बात ये है आपके पास दोनों लाइफलाइन अभी बची हुई हैं, उनका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं आगे जाके। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है सुब्रतो मुखर्जी। सुब्रतो मुखर्जी जो है, this is the, he is the father of Indian air force. तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं आपके सामने फटाफट से, ये रहा, where is Indian National Defence University? Indian National Defence University, National Defence University की बात हो रही है यहाँ पे। Option A Dehradun UK, option B Mumbai, option C Gurugram Haryana और option D none of this. बताइए नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी किधर है इन चारों में से? टेक your time, आपके पास दो लाइफलाइन है, टाइम चलता जा रहा है, एक मिनट का समय है अपने पास, जल्दी से उत्तर कीजिए इसका question.
Sir Gurgaon.
Gurgaon, option C Gurugram पे ताला लगाया जाए computer ji. This is correct answer, बिल्कुल सही है। National defence university Gurugram Haryana में स्थित है, बिल्कुल करेक्ट है ये आंसर, बहुत बढ़िया, अच्छे से आंसर कर रहे हैं आप, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आपके सामने बढ़ते हैं, जो हमारा क्वेश्चन नंबर छह, what is the full form of MMRCA? MMRCA की फुल फॉर्म क्या है? The medium multi role coding craft, the medium multi refusal combat aircraft, the medium multi role combat aircraft और option D none of these. बताइए, क्वेश्चन नंबर छठा हमारा चल रहा है, अभी तक छह क्वेश्चन में से आप छठे में से आप पहले पांच में से तीन गलत कर चुके हैं, दो सही हैं, तीसरा आपका अगर ये कर देते हैं तो ये करेक्ट होगा। बताइए, take your time.
Sir fifty fifty.
Fifty fifty computer ji पहले तो घड़ी को रोक दिया जाए फटाफट से, तो हम इसमें से आपको दो गलत ऑप्शन यहां पे मिटा देंगे। टाइम की कोई सीमा नहीं है आपके पास, समय की कोई बाधा नहीं है, आराम से आप पूरा समय ले सकते हैं। इसमें दो गलत ऑप्शन हम यहाँ पे हटा देंगे और उसके बाद आप एक सही और एक गलत में से कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। कोशिश कीजिएगा सही उत्तर हो। तो कंप्यूटर जी फटाफट से दो गलत ऑप्शन को हटा दिया जाए। तो इस समय आपके पास ऑप्शन ए और डी कट गए हैं, यानी आपके पास जो ऑप्शन है वो बी और सी बचे हैं। ए और डी ऑप्शन आपके कट गए हैं, बी और सी में से आपको करेक्ट आंसर बताना है कौन सा है। टाइम की कोई सीमा नहीं है, बी और सी ऑप्शन आपके पास बचे हैं, इन दोनों में से आपको बताना है option
Sir C. C.
C. Are you sure option C?
Yes sir. Yes sir.
मतलब वैसे क्या सोच के आप आंसर करें? The medium multi role combat aircraft, ऐसा कुछ है आपने सुना है पहले कभी या फिर?
Refusal का सर, रिफ्यूजल मतलब रिग्रेट हो जाएगा अकॉर्डिंग से, तो रोल का ही होगा sir I think.
Okay, तो कंप्यूटर जी जैसा कि भास्कर जी ने बोला है कि फटाफट से इनके छठे क्वेश्चन में ऑप्शन सी को ताला लगाया जाए, तो ऑप्शन सी को ताला लगा दिया गया। अगर आप ऑप्शन बी बोलते तो भास्कर जी आपका गलत हो जाता। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है option C, the medium multi role combat aircraft. देखिए बिल्कुल सही आंसर किया है आपने, तो अभी घबराना नहीं। पहले छह में से आपके तीन सही और तीन गलत जवाब हैं। That is not a big deal, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम अगले क्वेश्चन पर आपके सामने बढ़ते हैं और समझते हैं ध्यान से। एक लाइफलाइन आपने गवा दी है, एक आपकी लाइफलाइन अभी बाकी है। तो अगला क्वेश्चन ये रहा, Which country has recently unveiled, unveiled RAD 500 missile? हाल ही में किस देश ने राड 500 मिसाइल का अनावरण किया है? पाकिस्तान, ईरान, इराक या सऊदी अरेबिया अरेबिकन? बताइए। पाकिस्तान, ईरान, इराक या सऊदी अरेबिया, इनमें से कौन सा सही उत्तर है? राड 500 मिसाइल का अनावरण किसने किया है हाल ही में? 30 सेकंड आपके जा चुके हैं, उससे ज्यादा भी टाइम हो गया है, सोच के आंसर कीजिएगा। Unveiled RAD 500 missile by which country recently?
Sir option B.
Option B. Computer ji option B पे फटाफट से ताला लगाया जाए। ईरान। देखिए ईरान और इराक दो कंफ्यूजन वाले, मतलब कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले वर्ड्स थे, लेकिन आपने बिल्कुल करेक्ट आंसर किया है। यस it is correct. तो अभी आपने चौका लगा दिया, यानी चार सही उत्तर दे दिए हैं बच्चे, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन पे आपके सामने बढ़ते हैं। देखिए टेंशन मत लो, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और आगे भी सही करने की कोशिश करिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, From which of the following countries has India purchased the Pilatus PC-7 train, trainer aircraft? निम्नलिखित में से किस देश से भारतीय, भारत ने पिलाटस PC-7 trainer विमान खरीदा है?
United States of America, Switzerland, France या जर्मनी। बहुत फेमस हुआ था, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से सोच के आंसर कीजिए, लेकिन टाइम काफी निकल चुका है आपका, जल्दी आंसर कीजिए। Pilatus PC seven trainer aircraft Bharat ने खरीदा था रिसेंटली। दो, अभी एक लाइफलाइन है आपके पास, sorry
दो अभी एक लाइफ।
Sir lifeline.
Lifeline. तो कंप्यूटर जी पहले तो घड़ी को रोकिए फटाफट से, और लाइफलाइन डबल टिक आप करना चाहते हैं, डबल टिक का इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो चलिए फटाफट से डबल टिक के लिए भास्कर जी पहला ऑप्शन बताइए हमारे सामने कौन सा होगा।
Sir Switzerland.
Switzerland आप बी ऑप्शन बताना चाहते हैं सबसे पहले। अगर ये आंसर गलत हुआ तो आपके पास एक और आंसर देने के लिए पावर रहने वाली है, तो are you sure कि बी स्विट्जरलैंड पर ही ताला लगाना है?
Yes sir.
तो कंप्यूटर जी एक बारी बी स्विट्जरलैंड पे ताला लगाइए। भास्कर जी आपने लाइफलाइन यूज करी, आपने बोला लाइफलाइन लेनी है, फिर भी आपने स्विट्जरलैंड मतलब सेलेक्ट किया, तो ये लाइफलाइन की जरूरत ही नहीं थी, करेक्ट आंसर है क्योंकि ये बहुत बढ़िया, मतलब ऐसा कह सकते हैं कि लाइफलाइन का आप थोड़ा सा ट्विस्ट हो गया, मतलब आपको स्विट्जरलैंड लग रहा था तो पहले मार ही देते स्विट्जरलैंड, <laughs> लेकिन गलत हो सकता था, है? Am I right?
Yes sir.
चलिए कोई बात नहीं, अब आपके पास कोई भी लाइफलाइन नहीं बची है। आपके आठ में से तीन सवाल गलत हैं और पांच करेक्ट हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि तीन बोले, तीन बॉल्स आप खेलते खेलते जब चूक गए तो उसके बाद आपने अच्छे से अपनी पारी को संभाला है और सारे करेक्ट आंसर किए हैं। कोई बात नहीं, हम लोग अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन पर आपके सामने ये रहा। What is the rank of officer heading each operational command? प्रत्येक ऑपरेशनल कमांड के नेतृत्व करने वाले अधिकारी, अधिकारियों की रैंक क्या है? इनमें से कौन सी रैंक है जो हर किसी को कमांड देते हैं? Like vice vice admiral, admiral, general या इंस्पेक्टर? बताइए। वाइस एडमायरल यानी उप समुद्री नायक, एडमिरल, जनरल या निरीक्षक। Time is running. Ninth question है, तीन गलत हो चुके हैं।
Sir I think sir question sir ये inspector option D.
Option D inspector. तो कंप्यूटर जी एक बार इंस्पेक्टर पे ताला लगाया जाए। इंस्पेक्टर सही जवाब नहीं है, वाइस एडमायरल। क्वेश्चन ये था कौन से रैंक के ऑफिसर ऑपरेशनल कमांड्स को हेड करते हैं, यानी प्रत्येक ऑपरेशनल कमांड का नेतृत्व करने वाले अधिकारियों की रैंक क्या है। वाइस एडमायरल जो होते हैं वो इसमें रैंक, उनकी जो वाइस एडमायरल जी की जो रैंक होती है वो रैंक आपको हमेशा नेतृत्व करने वाले अधिकारियों की, मतलब जो कमांड करती है वो यही है, वाइस एडमायरल जी हैं। तो 9 क्वेश्चन में से अभी आपके 4 गलत और 5 सही हुए हैं। लास्ट क्वेश्चन हमने डिस्कस करना है, ठीक है।
लास्ट क्वेश्चन हमने डिस्कस करना है, ठीक है।
तो आपके सामने एक बारी क्वेश्चन नंबर 10वां प्रस्तुत किया जाता है, ये रहा फटाफट। Which is the largest command of IAF? Largest command कौन सी है इंडियन एयरफोर्स की? Southern air command, eastern air command, western air command या इनमें से कोई नहीं? ध्यान से सुनिए, लार्जेस्ट कमांड कौन सी है आईएएफ की, सबसे बड़ी कमांड कौन सी है? साउथर्न, ईस्टर्न, वेस्टर्न या इनमें से कोई भी नहीं? सोच के उत्तर कीजिए, साउथर्न, ईस्टर्न, वेस्टर्न या इनमें से कोई नहीं। Time is running, this is the last question. अगर आप ये सही करते हैं, अगर आपने इसे सही करा तो 6 करेक्ट होंगे आपके, गलत किया तो आपके 5 सही और 5 रॉन्ग हो जाएंगे। बताइए भास्कर जी जल्दी से, time is running. Largest command of IAF, Indian air force की लार्जेस्ट कमांड कौन सी है?
Southern air command, option A.
Option A पे ताला लगाया जाए कंप्यूटर जी, साउथर्न एयर कमांड पे ताला लगाया जाए फटाफट से। देखिए बच्चे, साउथर्न एयर कमांड जैसे कि आप जानते हैं साउथ की साइड जो भारत का निचला पोर्शन है उधर है, ऊपर यानी जैसे वेस्टर्न कमांड जो जम्मू कश्मीर वगैरह वाला पोर्शन और ये अपना, अ, पंजाब दिल्ली ये वाला पार्ट है, ठीक है, वेस्टर्न कमांड हो गई। ईस्टर्न कमांड आपकी थी जो, अ, उधर की साइड है अपना, अ, अरुणाचल प्रदेश की तरफ को है, और नन ऑफ दीज मतलब इनमें से कोई भी नहीं होगा। लेकिन एक्चुअली ऑप्शन ए रॉन्ग है यहाँ पे आपका, ऑप्शन सी करेक्ट था। वेस्टर्न एयर कमांड जो है वो लार्जेस्ट कमांड है जो कि जम्मू कश्मीर वाली जो इंडिया दिल्ली वाले पोर्शन को कवर करती है, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा एंड ये वाला जो पार्ट है वो वाला। तो चलिए कोई बात नहीं, आपने बहुत सही तरीके से खेले हैं। 10 में से 5 सवाल आपके सही और 5 गलत हैं। Not a big deal, आप यहां तक पहुंचे और उसके बाद आप खेले इसको और आगे बढ़े, बहुत अच्छे से आपने करा Bhaskar. All the best for your future, आपके फ्यूचर के लिए, और भगवान आपको सद्बुद्धि दे और आपको NDA क्लियर कराए बहुत जल्दी। और इसी तरीके से KAUN BANEGA COMMANDO कॉन्टेस्ट में सभी बच्चे जो भी खेलना चाहते हैं हमारे साथ जुड़े रहिए Doubtnut पर, और मिलते हैं आप लोगों से अगले एपिसोड में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।